स्किल इन टीचिंग एग्जाम में जो आपका lesson plan होना है वो आपने 40 मिनट का ही करना है या 35 मिनट का ही करना है, लेकिन आपको वहाँ पर जो एग्ज़ाम में है 15 मिनट या 12 मिनट या 10 मिनट इसके बीच में ही टाइम मिलता है। तो ये नहीं है कि आपने 40 मिनट का lesson plan 15 मिनट में कंप्लीट कर देना है, तो इससे स्पीड जो है बढ़ जाएगी और आपकी इफेक्टिवनेस कम हो जाएगी, ऐसा नहीं करना। तो आपने जो नेचुरल या इफेक्टिव स्पीड है उसी को मेंटेन रखना है। आपने तैयारी 40 मिनट के सारे कंटेंट की करनी है। एग्जामिनर आपको बोल सकता है कि आप ये वाला पार्ट स्किप कर दो। फॉर एग्जांपल पीके टेस्टिंग को, इंट्रोडक्शन को वो कहेगा, या किसी पोएम के स्टेप को इसको स्किप कर दो, जो मेन पार्ट है उसको डेमोस्ट्रेट करो। ये भी कह सकता है कि ऑडियो विजुअल एड यहाँ पर यूज़ होनी है, वो पार्ट आप डेमोस्ट्रेट करो। ये भी कहते हैं कि कह सकते हैं कि आपका जो बेस्ट पार्ट है lesson plan का वो डेमोस्ट्रेट कर दो, है ना। तो जो अगर कंटेंट स्पेसिफिक वो कह सकते हैं कि ये कंसेप्ट आप एक्सप्लेन कर दो, तो ऐसे आपको टीचर, एजुकेटर या एग्जामिनर कह सकता है कि किसी विशेष पार्ट को, लेकिन आपने स्पीड वही रखनी है जिस स्पीड से बच्चों की लर्निंग बेस्ट होती है, जहां जो सामने बच्चे बैठे हैं उनको समझ सबसे ज़्यादा आती है। हमने फोकस लर्निंग और उनकी समझ पर देना है, ना कि स्पीड पर। Thank you.